फिल्म साहो की वज़े से प्रभास की उड़ी रातों की मीम कई रातों तक प्रभास अपनी इस फिल्म की वज़े से सो तक नहीं पाए फिल्म साहो साल की सबसे बड़ी फिल्म है और सबसे बड़ी फिल्म के सक्सेस के प्रेशर में प्रभास को कर दिया है परिशान अपने एक इंटर्व्यू में प्रभास ने रिवील किया है कि फिल्म बाहु बली की सफलता के बाद उन पर बहुत ज्यादा प्रेशर बन गया है इस फिल्म से उन्हें इतना प्यार और पॉपुलारिटी मिली है कि वो अपनी फिल्म साहो के रिजल्ट को लेकर स्ट्रेस में आ जाते हैं प्रभास ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान कहा There is now a lot of audience. You don't even know which path loved you more. My friend told me how his kids in Gujarat are singing Bahubali songs. So the pressure is also more. It is scary. I have had so many sleepless nights for Sahu. I couldn't sleep for many days because of the stress. Suddenly it gets on to you. प्रभास definitely एक फिल्म से रातो रात पूरे देश के स्टार बन गए. और उन्होंने एक्सेप्ट किया के आज देश के हर कोने में लोग उन्हें जानने लगे हैं. There are people who know me around the country and in some parts of the world also. It's like a dream. I came to Mumbai so many times when no one would recognize me. And now they know me, my face and come to me. I made him to go anywhere, anytime without being recognized. As a telego actor, I could go anywhere. But this is a beautiful thing though. इस तरहां की popularity पाना हर स्टार का ड्रीम होता है. और भले ही इस सदन फेम ने प्रभास को जरा स्ट्रेस पे दिया है, लेकिन वो खुद को मिले इस प्यार के लिए लगी मानते है. अब साहो तर्यद आउगस्ट को रिलीज हो रही है. और फिल्म को लेकर जिस तरहां का बस बना हुआ है, ये फिल्म टेफिनिटली प्रभास की रातों की नेंद को वापस ले आएगी. Euro Report, Zoom, Mumbai.